नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता। हाजिर हूं आपके सामने क्लासिकल मैकेनिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 58 और आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है? हमारा टॉपिक है Precession of Gyroscope. नाउ यहाँ पर एक वर्ड आया क्या, Gyroscope, और एक वर्ड क्या आ रखा है, प्रिसीजन। प्रिसीजन का मतलब होता है किसी एक्सिस के अबाउट इस तरीके से घूमना, क्या कहलाता है, प्रिसीजन कहलाता है। या बोल सकते हैं अगर मैं क्या करूं, इसको पेन को मैं ऐसे घुमाऊं, ये पेन को मैं ऐसे घुमा रहा हूं तो ये क्या कहलाएगा, हम मैं ये बोलूंगा ये पेन क्या कर रही है, इस एक्सिस के अबाउट जो कि ऐसे वर्टिकल है उसके बाद क्या कर रही है, प्रिसीजन कर रही है। अब जो दूसरा यहाँ पर जो वर्ड है वो क्या है मेरे पास, Gyroscope. Gyroscope क्या होता है फिर, अब आप सबने Gyroscope देखा है, कहाँ देखा है, हम हमने सब सबने साइकिल चलाई है। साइकिल में क्या होता है, टायर होता है। अगर मैं क्या करूं, इस तरीके से साइकिल का कोई टायर या फिर रिम लूं, ये मेरे पास क्या है, एक साइकिल का टायर है और ये क्या है, दिस इज एक्सेल, इसे हम क्या बोलते हैं, इसका एक्सेल बोलते हैं। और ये जो टायर है क्या कर सकता है, इस एक्सेस के अबाउट या फिर इस एक्सेल के अबाउट रोटेट कर सकता है। नाउ अगर मैं क्या करूं, इस एक्सेस को इस तरीके से किसी एक सपोर्ट से लटका दूं, यह एक सपोर्ट है, एक ये धागा है मेरे हाथ में, या बोलते हैं एक रस्सी है, एक रोप है। इस रोप से मैंने क्या किया, इस एक्सेल को बांधा और मैं क्या कर सकता हूं, अब इसको ऐसे लटका सकता हूं। तो इस सिस्टम को या बोल सकते हैं इस अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, Gyroscope बोलते हैं। ठीक है, आई बात समझ में। नाउ अब इस Gyroscope के मोशन को हम दो तरह से स्टडी करते हैं। पहला हम स्टडी करते हैं non spinning gyroscope. Non spinning gyroscope का मतलब क्या हुआ कि जब हम इस टायर के स्पिन को कंसीडर नहीं करते हैं, यानी मैंने इसको ऐसे पकड़ा हुआ है और फिर छोड़ दिया, देखो क्या कर रहा है, इस तरीके से ये ऐसे झूलने लग गया। ओके, झूलने लग गया बोल सकते हैं, ऑब्वियस सी बात है, अगर यहाँ पर फिक्स है तो पूरा पूरा टायर ऐसे जा रहा है, यानी कैसा मोशन कर रहा है कि रोटेशनल मोशन कर रहा है। ओके, कर रहा है नहीं कर रहा है, देखो ये एक ये पॉइंट फिक्स है, मतलब इसको मैंने यहाँ पर <clears throat> बांध रखा है, अगर इसको छोड़ूंगा तो क्या करेगा, ये इस तरीके से रोटेशनल मोशन करेगा। ठीक है, यूं करके इस तरीके से ऑसिलेशन टाइप का कर रहा है, रोटेशनल मोशन करेगा। तो इस टाइप का जो मोशन होगा उसे हम क्या बोलेंगे, या बोल सकते हैं इस टाइप का जो Gyroscope होगा उसे हम क्या बोलेंगे, नॉन स्पिनिंग Gyroscope बोलेंगे। क्यों? क्योंकि अभी हमने इस टायर के स्पिन को कंसीडर नहीं किया है। लेकिन जब हम इस टायर के स्पिन को कंसीडर करते हुए इसके मोशन की स्टडी करेंगे तब उस टाइम इस Gyroscope का नाम क्या हो जाएगा, रैपिडली स्पिनिंग Gyroscope. कंडीशन क्या होगी, जो यहां पर स्पिन होगा ना रैपिड स्पिन होगा। कहने का मतलब ये होगा, ये होगा, ये नहीं होगा। This is very slow spin. Rapid spin का मतलब बहुत तेज स्पिन। तो यहां पर क्या करेंगे हम, Gyroscope की स्टडी दो तरीके से करेंगे। पहला नॉन स्पिनिंग Gyroscope और दूसरा हमारे पास कौन सा होगा, रैपिडली स्पिनिंग Gyroscope. तो ये क्या रहने वाला आज का हमारा एम रहने वाला है। और ये जो मेरे पास आज हम जो एक्सपेरिमेंट करेंगे, <clears throat> जितने भी कोचिंग वाले होते हैं, जितने भी टीचर होते हैं फिजिक्स के, जब कभी भी वो moment of inertia, angular momentum की बात करते हैं तो इसका एग्जाम्पल पक्का देते हैं, ठीक है। तो आज हम भी क्या करेंगे, इस चीज की स्टडी करेंगे। तो फटाफट से दोस्तों कॉपी पेन निकालो और हैंड डालो क्या, precession of gyroscope. और यहाँ पर क्या होंगे, दो कंडीशन होंगी। पहली कंडीशन कौन सी होगी, पहली condition non spinning, non spinning gyroscope, non spinning gyroscope. और दूसरी कंडीशन कौन, कौन सी होगी हमारे पास, खाली स्पिनिंग नहीं, रैपिडली स्पिनिंग Gyroscope. कौन सा वाला होगा, रैपिडली स्पिनिंग Gyroscope. ओके, बात आई समझ में। देखो पहले किसकी बात करते हैं, फर्स्ट वाले की बात करते हैं कि हम फर्स्ट वाले की स्टडी किस तरीके से करेंगे। पहला वाले लो, फर्स्ट केस में क्या आ जाएगा हमारे पास, non spinning gyroscope, non spinning gyroscope. Okay, clear है इतनी बात ना। अब देखो जो मैं यहाँ पर आपको Gyroscope पे दिखा रहा हूँ, ये मैंने दिखाया आपको, ये मेरे पास इसमें क्या है, एक्सेल है, और यहाँ पर क्या है, एक ये रिंग बोल दो या फिर डिस्क बोल दो, और जो इसकी जो एक्सेल है उसको हम क्या कर रखा है, इस तरीके से किसी एक सपोर्ट से इस तरीके से लटका रखा है, ठीक है। तो ये क्या है, अभी एक नॉन स्पिनिंग Gyroscope है ना। इसी को मैं क्या कराता हूँ, डायग्राम की हेल्प से आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ठीक। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पर इस तरीके से अपना ये व्हील बनाया। तो इस तरीके से क्या बना दो, एक ये व्हील बना दिया हमने, और लेट अस से इस व्हील की रेडियस कितनी है, आर है, और ये क्या है, इसका सेंटर है, और ये क्या है, इसकी तिल्लियां हैं, ठीक है। अगर आपके पास साइकिल का हुआ है, साइकिल का क्या है, रिम है, तो साइकिल के रिम की ये तिल्लियां हैं, और ये क्या है, इसका सेंटर है, और इस सेंटर से क्या गया हुआ है, इस तरीके से एक रॉड गई हुई है, ठीक है, जिसको हमने क्या कर रखा है, सपोर्ट से लटका रखा है। तो यहां से क्या गई है, इस तरीके से एक रॉड गई है, ठीक है, रॉड दिख रही है आपको, ओके ना। अब इस रॉड को क्या कर रखा है, यहां पर एक फिक्स रोप से या बोलते हैं एक सपोर्ट से इस तरीके से लटका रखा है, ठीक है। इस तरीके से हमने क्या किया, इस रॉड को क्या कर दिया, इससे लटका दिया यूं करके, ठीक है। इसको यहाँ पर क्या कर दिया, इस तरीके से फिक्स कर दिया। क्लियर है बात आप यहाँ पर नाउ। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक्सेस डिफाइन कर दूं। मैं let us say this axis is x axis, इस एक्सेस को मैंने क्या बोल दिया, एक्स एक्सेस, इसको आगे बढ़ाओ यूं करके, और इसे मैंने क्या बोल दिया, एक्स एक्सेस बोल दिया। अगर ये एक्स एक्सेस है तो यहाँ पर ये कौन सी एक्सेस होगी, तो this will be our Y axis, तो this is our Y axis. ये कौन सी एक्सेस हो जाएगी, वाई एक्सेस हो जाएगी, और दिस विल बी, ऑब्वियसली बात है, ये कौन सी एक्सेस होगी हमारे पास, this will be our Z axis, तो this is our Z axis. देखो इनिशियली अगर मैं क्या कर रहा हूं, अपने इस Gyroscope को ऐसे पकड़ रहा हूं, ऐसे मैंने पकड़ा है, कहां पर है ये, रेस्ट में, किसी भी टाइप का मोशन नहीं कर रहा है, ना तो ट्रांसलेशनल और न ही रोटेशनल। तो अगर इसका रोटेशनल मोशन नहीं हो रहा है तो इसका एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, जीरो होगा। लेकिन जैसे मैं क्या करता हूं, उसको रिलीज करता हूं, देखो जैसे मैंने रिलीज किया क्या हुआ, ये इस तरीके से मोशन किया। देखो एक फ्रैक्शन ऑफ टाइम के लिए देखो, देखो यहां से क्या हुआ, स्लो मोशन में दिखाऊं, यहां से ऐसे आया, ऐसे आया, ऐसे आया, ऐसे ऐसे, फिर ऐसे हुआ, ठीक है, ऐसा होगा नहीं होगा, यानी कैसा मोशन हो रहा है यहां पर, रोटेशनल मोशन हो रहा है। और किस एक्सिस के अबाउट हो रहा है, ध्यान से देखना आप बात को, अब ध्यान सुनना, किस एक्सिस के अबाउट होगा बताओ। तो this rotational motion is about this axis, किस एक्सिस के अबाउट, जो कहां की ओर है, इधर की ओर है। ध्यान सुनो बात को, ये मेरे पास ऐसे है, देखो ये ऐसे घुमाऊं इसको, ये ऐसे गिर रहा है नीचे को, स्लो मोशन में देखो ऐसे गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, फिर ऐसे आएगा, ठीक है, अगर ये पूरा घूमेगा यूं करके, ऐसा होगा नहीं होगा। तो इस केस में जो रोटेशन हो रहा है वो किस एक्सिस के अबाउट हो रहा है, उस एक्सिस के अबाउट हो रहा है जो कहां की ओर है, आपकी ओर है, यानी इस एक्सिस के अबाउट। अब मेरे पास इतने हाथ तो है नहीं ना, ये एक्सिस जो आपकी ओर है इस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रहा है, देखो इस तरीके से कर रहा है नहीं कर रहा है, तो इस एक्सिस के अबाउट इस तरीके से क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। और जैसे ही रोटेट करेगा तो पहले इसका एंगुलर मोमेंटम कितना था, जीरो था, और रोटेट करते ही क्या आ जाएगा इसके पास, कुछ ना कुछ एंगुलर मोमेंटम आ जाएगा। देखो अब क्वेश्चन ये है, ये रोटेट क्यों किया, रोटेट करने के लिए क्या लगना चाहिए, इसमें टॉर्क लगना चाहिए। तो यहां पर क्या लग रहा होगा, टॉर्क लग रहा होगा। अब टॉर्क क्या होता है, किसी न किसी फोर्स की वजह से लगता है। तो क्या हमें फोर्स लग रहा है, आंसर है हाँ जी लग रहा है। देखो इसको मैंने ऐसे पकड़ा हुआ है, अब जरा गौर से देखो इसको। क्वेश्चन ये है, ये नीचे गया क्यों, हम सब जानते हैं नीचे गया ड्यू टू ग्रेविटी। और ग्रेविटी कैसे लगती है, ऐसे डाउनवर्ड डायरेक्शन में, यानी सर्फ, सरफेस के परपेंडिकुलर। अगर मैं इस डायग्राम में ग्रेविटी दिखाऊं, अगर मेरे पास यहां पर अगर ये वो पॉइंट है तो इस पॉइंट पर ग्रेविटी कहां की ओर होगी, ऑब्वियसली बात है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, इन दिस वे। तो यहां पर अगर इसका मास, इस पूरे व्हील का मास कितना है, m है, तो here we have gravity in this direction and this gravity will be equal to किसके बराबर होगा, ये m इंटू जी के बराबर होगा। और डाउन डायरेक्शन तो वेक्टर लगा दो यहाँ पर, यानी किस डायरेक्शन में है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। अब देखो अगर मैं यहां से, अगर मैं इसको ओरिजिन बोलूं तो यहां से लेकर यहां तक की डिस्टेंस होगी वो क्या होगी, उस एक्सेस एक्सेल की डिस्टेंस होगी, जो मेरे पास टायर की क्या है, एक्सेल है। Let us say this distance is equal to R, और मैं ये बोल सकता हूं ये इसको as a position vector use काम कर रहा है, तो दिस इज आर वेक्टर. इसे मैं क्या बोल सकता हूं, आर वेक्टर, यानी यहां से यहां तक डिस्टेंस कितनी होगी, आर वेक्टर होगी। अब यहां पर टॉर्क कहां क्यों लगेगा, जरा ध्यान सुनना बात को। Torque will be in in which direction, देखो आर किस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में है। And since we know what we know, since we know torque tau is equal to क्या होता है, आर क्रॉस एफ के बराबर होता है। और in this case this F is gravitational force which is equal to M G, तो this will be equal to क्या आ जाएगा, ये R cross M into G के बराबर आ जाएगा। अब ध्यान सुनो बात को, देखो अगेन इसको देखो, आर कहाँ की ओर है, आपकी ओर, दिस इज आर, ये आर है, ठीक है, जो आपको यहाँ पर ऐसे दिखाई दे रहा है ये अभी आपकी ओर है आर, और जी एम जी कहाँ की ओर है, नीचे की ओर, दोनों का एंगल कितना है, 90 degree. If this angle is 90 degree what it mean, तो this mean this will be equal to R M G, because sine 90 कितना होता है, 1 होता है, and this is magnitude of torque. Now what will be the direction, अगर मैं ये बोलूं कि this R is along X direction and this M G is along minus Z cap direction, so our torque will be, देखो आर क्रॉस एम जी, क्या करो, देखो आर कहाँ की ओर है, इधर की ओर है, और एम जी कहाँ की ओर है, नीचे की ओर है, तो आर क्रॉस एम जी निकालो, कैसे निकलेगा, आर क्रॉस एम जी, तो जो मेरे पास यहाँ पर क्या निकल के आएगा, टॉर्क निकल के कहाँ की ओर होगा, इस डायरेक्शन में। कैसे, आर कहाँ की ओर है, ऐसे देखो ना कैसे होगा, आर कहाँ की ओर है, इधर की ओर, एम जी नीचे की ओर, तो R cross M G, R cross M G यानी किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। और अगर मैं ये बोलूं this is my X axis and this is my Z axis, तो this will be our Y axis, ठीक है। तो इस केस में जो टॉर्क है वो किस डायरेक्शन में लग रहा है, वाई डायरेक्शन में लग रहा है। आपको दिख रहा लगता हुआ, देखो आर, देखो यहां पर नहीं दिखेगा उतना अच्छा, यहां पर दिखेगा, R is in this direction, M G in this direction, R cross M G निकालो, R cross M G right hand rule से निकाल सकते हैं, R cross M G it mean this, this direction, R cross M G किस डायरेक्शन में होगा, इस डायरेक्शन में, और आर क्रॉस एम जी की डायरेक्शन में क्या होगा, टॉर्क होगा नहीं होगा, तो torque is in this direction towards you, और इस डायग्राम में टुवर्ड्स यू का मतलब क्या हुआ, अलोंग वाई एक्सिस। तो यहां पर जो लगने वाला टॉर्क है वो कहां की ओर है, अगर मैं थोड़ा सा दूसरी पेन से दिखाऊं तो यहां पर जो टॉर्क लगेगा वो कहां की ओर होगा, इस डायरेक्शन होगा, कुछ इस तरीके से। तो दिस इज अवर टॉर्क, तो कहां की ओर, इन दिस डायरेक्शन। तो ये क्या लग रहा है, यहां की ओर हमारे पास टॉर्क लग रहा है, और उस टॉर्क का मैग्नीट्यूड कितना होगा हमारा, इतना होगा, यानी आर एम जी के बराबर होगा। नाउ अब इस टॉर्क को हम ऐसे भी एक्सप्रेस करते हैं from Newton second law in angular form, since we know that what we know, we know torque tau will be equal to, क्या होगा बताओ, this torque tau will be equal to del L upon del T के बराबर होगा, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है इस टॉर्क की वजह से इसके एंगुलर मोमेंटम में चेंज आएगा ही आएगा। आ रहा नहीं आ रहा चेंज, ये देखो कैसे आ रहा चेंज, देखो इनिशियली एंगुलर मोमेंटम जीरो, लेकिन जैसे ही मैंने छोड़ा now it have some angular momentum, it mean torque के लगते ही यहां पर एंगुलर मोमेंटम में क्या आया, चेंज आया, and that change will be given by this equation which is Newton second law in angular form. Clear है बात, ओके। अगर ये बात क्लियर हुई तो this is what we know about this gyroscope when we talk about non non spinning gyroscope. जब हमारे पास जो Gyroscope होता है कैसा होता है, नॉन स्पिनिंग Gyroscope होता है, तब उसमें टॉर्क लगता है जो कैसे लगेगा, कुछ इस तरीके से यहां पर लग रहा होगा। और जो उसमें चेंज इन एंगुलर मोमेंटम होगा उसको हम कहां से निकालेंगे, इधर से निकालेंगे। उसको टॉर्क का जो मैग्नीट्यूड होगा वो आर एम जी के बराबर होगा। ये रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको क्या बोल दो, इक्वेशन नंबर 1 बोल दो, ठीक है। नॉन स्पिनिंग में इतना ही है, लेकिन मजे वाला चीज कब आता पता आपको, जब हम किसकी बात करते हैं, स्पिनिंग Gyroscope की बात करते हैं, वो भी कैसा spinning, rapidly spinning gyroscope. Case second में देखो, केस सेकंड क्या हो जाएगा हमारे पास, rapidly, rapidly spinning, spinning gyroscope. देखो इसमें क्या होगा, पहले देखते हैं होगा क्या। जब हम क्या करेंगे, Gyroscope को स्पिन कराते हुए ऐसे छोड़ेंगे, जैसे मैंने छोड़ा ना, एक फर्स्ट केस में कैसा था, नॉन स्पिनिंग में कैसा था। अब ध्यान सुनना, सुनो बात को, बहुत इंपॉर्टेंट, यहीं से चीज समझ में आएगी, यहीं से इंपॉर्टेंट चीज शुरू होती है। देखो पहले सिचुएशन क्या थी, इसको टाइट कर लूं मैं ताकि गिर ना जाए। पहले सिचुएशन ये थी, यानी नॉन स्पिनिंग, यानी इसको मैंने ऐसे पकड़ा, छोड़ा और ऐसे क्या किया, ये इस तरीके से रोटेशनल मोशन करना स्टार्ट किया along about this direction, about Y cap direction, या बोलते हैं अबाउट वाई एक्सिस। तो इस समय जो रोटेशन हो रहा है किसके अबाउट हो रहा है, वाई डायरेक्शन के अलोंग हो रहा है। तो ऐसे नीचे गिरेगा तो कैसे आएगा ये, ऐसे। तो इस केस में इस तरीके से क्या कर रहा है, ये रोटेशनल मोशन कर रहा है। नाउ अभी के केस में क्या है, अगर मैं ये बोलूं, देखो फर्स्ट केस में क्या हुआ, इसको मैंने ऐसे पकड़ा, छोड़ा, नीचे गिर गया। नाउ अब देखो, अब मैं क्या कर रहा हूं, इसको स्पिन करा रहा हूं, इसको थोड़ा सा मैं ऐसे पकड़ लूं ताकि गिरे ना। देखो सेकंड केस में देखो, मैंने इसको पकड़ा और रैपिड स्पिन कराया, ठीक है, रैपिड स्पिन कराया, अब मैंने छोड़ा, ये गिरा नहीं नीचे, और ये नीचे तो नहीं गिरा, साथ ही साथ ये इस तरीके से क्या करने लगा, स्पिन करने लगा। और इसी स्पिन को हम क्या बोलते हैं, प्रिसीजन बोलते हैं। और इस पूरा जो फिनोमेना यहां पर हो रहा है इसे हम क्या बोलते हैं, Precession of Gyroscope बोलते हैं, ठीक है। अब देखो जैसे इसकी एंगुलर, एंगुलर वेलोसिटी घट रही है, ये क्या होता जा रहा है, ऐसे होता जा रहा है, ठीक है। अगेन दोबारा से करते हैं, इसको मैंने ऐसे पकड़ा और रैपिड स्पिन कराया, ठीक है, रैपिड स्पिन। अब देखो तभी यहां पर रैपिड स्पिन की बात की गई है, तो रैपिड स्पिन में कैसे है, ये सीधे है, और जैसे इसकी स्पीड कम होती जाएगी ये दिख, आपको दिखेगा ऐसे झुकते हुए जाएगा, ऐसे झुक जाएगा। And this phenomena is known as precession of gyroscope. इसी को हम क्या बोलते हैं, Precession of Gyroscope बोलते हैं। अब हमारे सामने जो, जो समस्या है या जो क्वेश्चन है वो ये है कि यहां पर प्रिसीजन क्यों हो रहा है और ये नीचे क्यों नहीं गिरा। ये समझ में आया ना कि ये क्या हुआ, this is our rapidly spinning gyroscope. जो यहां पर दिख रहा है आपको ये क्या है, रैपिडली स्पिनिंग जायरो। दोबारा दिखाएं, देखो रैपिड स्पिन कराएं, कराया रैपिड स्पिन, फिर छोड़ा। रैपिडली स्पिनिंग Gyroscope क्या कर रहा है, इस तरीके से इस एक्सेस के अबाउट स्पिन कर रहा है, और साथ ही साथ इस एक्सेस के अबाउट जो उसका क्या है सपोर्ट है उसके अबाउट क्या कर रहा है, इस तरीके से ये प्रिसीजन भी कर रहा है, या बोलते हैं इसके अबाउट भी क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। और ये ऐसा क्यों हुआ, यही हमें क्या करना है अब पता करना है, ठीक है, करें पता, तो इससे मैं रोक लूं। अब आगे बढ़ते हैं, देखो अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अलग से एक और डायग्राम यहां पर बनाना पड़ेगा। ये तो किसके लिए था हमारे पास, नॉन स्पिनिंग Gyroscope के लिए। अब यहां पर देखो अगेन से मेरे पास व्हील सेम व्हील है, इस तरीके से मैंने जूम कर लिया।
This is our wheel इस तरीके से, और ये क्या है, इसका सेंटर है। नाउ अब फिर मैंने क्या किया, इसको एक सपोर्ट के हेल्प से यहाँ पर ऐसे लगाया, और यहाँ पर ऐसे मैंने क्या लगाया, ये मेरा जो धागा था यहाँ पर लगाया, और इसी को मैंने क्या बोला है, जेड एक्सेस भी बोला है, ठीक है। और इस एक्सेस को मैंने क्या बोला है, एक्स एक्सेस बोला है, जो यहाँ को जा रही है। तो this is our X axis, this is our X axis, और ये अगर ये एक्स एक्सेस है तो this will be our Y axis. ये कौन सी एक्सेस होगी हमारी, वाई एक्सेस होगी। This will be our Y axis and this will be our Z axis. देखो अगर मैं दिस इज एक्स एक्सेस, अगर उसको मैं पीछे बढ़ाऊं तो this will be our minus X axis. तो ये कौन सा वाली एक्सेस होगी, माइनस एक्स एक्सेस होगी। मैंने इसको क्या कर दिया, इस तरीके से पीछे बढ़ा दिया। यहां पर क्या था, व्हील किसी भी टाइप का रोटेशनल मोशन नहीं कर रहा था, लेकिन यहां पर व्हील इनिशियली क्या कर रहा है, रोटेशनल मोशन कर रहा है, यानी इसके पास पहले से ही कुछ एंगुलर मोमेंटम है। और let us say our wheel is rotating in this way about this X axis with some angular velocity omega, और इसका मास कितना है, एम है, वो हमने पहले ही बोला है। और यहां से लेकर यहां का डिस्टेंस है वो कितनी है, आर है, और इस पर एक नीचे की ओर फोर्स लग रहा है विच इज ग्रेविटेशनल फोर्स, जिसे हमने क्या बोला है, एम जी बोला है। तो this is our M G vector which is in this direction. और जो व्हील है वो क्या कर रहा है, इस तरीके से पहले से ही रोटेट कर रहा है, जिसकी एंगुलर वेलोसिटी है, इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी वो कितनी है, ओमेगा है। ओमेगा का मतलब इसकी बात हो रही है, ठीक है, जो क्या, जो किससे कर रहा है, ये वाला, ये जो क्या हो रहा है, स्पिन हो रहा है इस तरीके से, इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी है वो कितनी है, ओमेगा है। क्लियर है बात? नाउ नाउ पहले से हमें क्या दिया हुआ है कि जो व्हील है वो एक्स एक्सिस के अबाउट इस तरीके से रोटेट कर रहा है। ओके, ये बात तो समझ में आती है हमको। और दूसरी चीज अब क्या हुआ, देखो ध्यान से, यानी इसके बाद पहले से क्या होगा, कुछ ना कुछ एंगुलर मोमेंटम होगा। बताओ वो एंगुलर मोमेंटम किस डायरेक्शन होगा, जल्दी बताओ, किसके बाद रोटेट कर रहा है। Our wheel is initially rotating about X axis, तो इसका मतलब from right hand screw rule our angular momentum of this wheel, our नहीं, angular momentum of this wheel is also along X axis. अगर राइट हैंड रूल लगाएं, इफ आई एम सेइंग कि दिस इज मूविंग एंटी क्लॉकवाइज, तो angular momentum will be in this direction. तो इस केस में जो एंगुलर मोमेंटम होगा यहां पर वो कहां की ओर होगा, अलोंग एक्स डायरेक्शन होगा। तो यहां से अगर मैं क्या खींचूं, एंगुलर मोमेंटम वेक्टर बनाऊं, तो this will be in this direction. Let us say this angular momentum is equal to L. ये किसके बराबर है, एंगुलर मोमेंटम एल के बराबर है। अगर मैं आपसे पूछूं आप कि what will be the value of this angular momentum, can you find it? Answer is yes, we can find it. तो इसे मिटाऊं मैं, देखो तो this angular momentum L will be equal to, अगर इसका मैग्नीट्यूड की बात करूंगा तो this will be equal to I into omega. होगा नहीं होगा? कल ही हमने डिस्कस कर रखा है, कल नहीं परसों हमने डिस्कस कर रखा है, this will be equal to I omega. Now for this wheel if mass is constant and radius of this wheel is constant, it mean this moment of inertia of this wheel is also constant. होगा नहीं होगा? आंसर हाँ जी होगा। अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया कांस्टेंट है और ओमेगा इज ऑलरेडी कांस्टेंट, हमने पहले ही बोला है कि जिस एंगुलर वेलोसिटी से ये एक्स एक्सिस के अलोंग क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, वो क्या है, एक कांस्टेंट एंगुलर स्पीड से कर रहा है। तो इसका मतलब I is constant, omega is constant, it mean this whole product is constant. Magnitude की बात हो रही है, ध्यान सुनना बात को। इसका मतलब for this case this L is equal to constant, L क्या है हमारा कांस्टेंट है, यानी एल का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होगा। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बोली है मैंने कि इस केस में जो एल का मैग्नीट्यूड है वो चेंज नहीं होगा। वो चेंज कब होगा? जब ओमेगा चेंज होगा या फिर उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज होगा। और मोमेंट ऑफ इनर्शिया कब चेंज होता है? जब मास का अरेंजमेंट क्या होगा, चेंज होगा। और यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, आई भी कांस्टेंट है और ओमेगा भी कांस्टेंट है। इसका मतलब magnitude of L for this wheel is constant. ये बात ध्यान में रखना, ये अभी काम आएगा। देखो अब देखो ये कांस्टेंट हो गया, लेकिन डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या लग रहा है, एफ फोर्स, एम जी फोर्स लग रहा है, और ये क्या है मेरे पास, आर है। तो यहां पर क्या लगेगा, कुछ न कुछ टॉर्क लगेगा ही लगेगा, जो कि हमने पहले देख चुके हैं। टॉर्क लग रहा है यहां पर, और किस डायरेक्शन में लग रहा है, इन वाई कैप डायरेक्शन। किस डायरेक्शन में, इन वाई कैप डायरेक्शन, यानी इस तरीके से यहां पर टॉर्क लगेगा। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो पहले हमने बोल रखा है कि भैया R is in this direction, M G in this direction. तो अगर मैं यहां से क्या निकालूं, आर क्रॉस एम जी निकालूं, then from R cross M G this torque will be in Y direction. ठीक है, तो टॉर्क कहां क्यों लगेगा, वाई डायरेक्शन में लगेगा, तो torque will be in this way. तो इस डायरेक्शन में क्या लगेगा, टॉर्क टाउ लगेगा। अब यहां पर बहुत बड़ी दुविधा आ गई। दुविधा क्या आई, जरा एक बात दिमाग में सोचो, from Newton second law, Newton का सेकंड लॉ क्या होता है, मैं इसे मिटा देता हूं, ठीक है। Now from Newton second law what we know that, we know that कि टॉर्क विल बी इक्वल टू क्या होगा, since we know that torque tau will be equal to del L upon del T, and in our case torque is zero और non zero, answer is torque is non zero. जो मेरा टॉर्क है वो नॉन जीरो है, it is not equal to zero. It mean what it mean, it mean this del L upon del T is also not zero, ये भी जीरो के बराबर नहीं होगा। सिंपल सी बात है, सिंपल मैथमेटिक्स है। अगर ये जीरो के बराबर नहीं है then change in L is also not equal to zero.
ये क्या कह रहा है, एल इज कांस्टेंट, ये कह रहा है एल इज नॉट कांस्टेंट। दिख रहा है आपको कितनी इंपॉर्टेंट चीज है ये स्टेटमेंट। यहां से क्या देखने को मिल रहा है कि इसका जो एंगुलर मोमेंटम होगा व्हील का वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा। और ये स्टेटमेंट कह रहा है कि एंगुलर मोमेंटम चेंज होगा। Delta L not equal to zero का मतलब ही क्या हुआ कि यहां पर क्या हो रहा है, जो एल है वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। अब मुझे यहां पर कुछ ऐसा स्टेटमेंट पास करना पड़ेगा जो इसे भी सेटिस्फाई कर दे और इसे भी सेटिस्फाई कर दे। तो मैं क्या बोलूंगा, अब ध्यान सुनना बात को जो लाइन बोलने वाला हूं मैं, जो यहां पर लाइन बोल रहा हूं वो लाइन कुछ ऐसी है कि यहां पर एंगुलर मोमेंटम का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, कोई चेंज नहीं कर सकता उसको, क्योंकि I constant, omega constant, this is also constant. ये स्टेटमेंट कर रहा है एंगुलर मोमेंटम चेंज हो रहा है। अब मैं कह देता हूं हाँ एंगुलर मोमेंटम चेंज हो रहा है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ किसमें, डायरेक्शन में। कितनी इंपॉर्टेंट बात है। हाँ ये क्या दिखा रहा है, हाँ एंगुलर मोमेंटम चेंज हो रहा है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ किसमें, डायरेक्शन में चेंज हो रहा है, न कि मैग्नीट्यूड में। मैग्नीट्यूड क्या है, कांस्टेंट है, लेकिन जो डायरेक्शन है वो कांस्टेंट नहीं है, वो क्या होता जा रहा है, चेंज हो रहा है। माना ये क्या है मेरे पास, एंगुलर मोमेंटम वेक्टर है, पहले इस डायरेक्शन में था, ये इसका क्या है मैग्नीट्यूड, यहां से लेकर यहां तक, फिर कहां की ओर होगा, इस डायरेक्शन में, फिर इस डायरेक्शन में, फिर इस डायरेक्शन में। मैग्नीट्यूड सेम रहा लेकिन डायरेक्शन में क्या आया, चेंज आया। तो मैं क्या स्टैंडर्ड पास करूंगा, इन दोनों को देखकर मैं क्या स्टैंडर्ड पास कर सकता हूं, मैं ये बोलूंगा कि in this case, in this case our magnitude of angular momentum is constant but its direction is changing. ना एक और क्वेश्चन निकल के आता है कि in which direction the direction of angular momentum will change, किस डायरेक्शन में वो डायरेक्शन चेंज होगी, किस डायरेक्शन में वो एंगुलर मोमेंटम अपनी दिशा को चेंज करेगा। Answer is come out from this equation. The change in angular momentum will be in the direction of torque. जो एंगुलर मोमेंटम होगा वो किस डायरेक्शन में चेंज होगा, उसकी डायरेक्शन किस डायरेक्शन में चेंज होगी, इस टॉर्क की डायरेक्शन में चेंज होगी। And here we can see that कि this torque is along in this direction. इसका मतलब दिस एंगुलर मोमेंटम कहां की ओर है, इधर की ओर है, इसका मैग्नीट्यूड यही रहेगा, लेकिन टॉर्क कहां की ओर है, इधर की ओर है, तो इसका जो मैग्नेट, इसकी जो डायरेक्शन में चेंज आएगा कहां की ओर, इधर क्यों चेंज आएगा, फिर इधर क्यों, फिर इधर क्यों, फिर इधर क्यों, फिर इधर क्यों, और इस ऐसे क्या करने लग जाएगा, ये इसके चारों ओर, इस जेड एक्सिस के चारों ओर क्या करने लग जाएगा, प्रिसीजन करने लग जाएगा। ये समझ में आई बात। तो इसलिए ये क्या करता है, प्रिसीजन करता है। क्यों? क्योंकि किसको फॉलो कर रहा है, न्यूटन के सेकंड लॉ को फॉलो कर रहा है। अगर ये न्यूटन के सेकंड लॉ को फॉलो कर रहा है, इसका मतलब यहां पर क्या होगा, 100% एंगुलर मोमेंटम में चेंज होगा। बस कंडीशन ये है, सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन में चेंज होगा, मैग्नीट्यूड में कोई चेंज नहीं होगा। और उसके डायरेक्शन में चेंज करने के लिए जबरदस्ती बाय नेचर वो क्या करना स्टार्ट कर देता है, एक जेड एक्सेस के अबाउट या फिर उस एक्सेस के अबाउट जिसके, जिस एक्सेस के अबाउट सपोर्ट मिला है उसके अबाउट क्या करने लग जाता है, वो रोटेशनल मोशन या बोलते हैं प्रिसीजन करने लग जाता है, जो कि आपको यहां पर साफ-साफ देखने को मिलता है। देखो अब समझो जरा, अब दोबारा देखो उस एक्सपेरिमेंट को, अब आपको थोड़ा बहुत समझ में आएगा क्या होगा। इधर आ, ठीक है, ये मेरे पास ये इनिशियल कंडीशन है, ठीक है, कोई रोटेशन नहीं कर रहा है, नीचे गिर गया, यानी फर्स्ट वाले केस हो गया non spinning gyroscope. Now rapidly spinning gyroscope, देखो घुमाऊं तेज, जैसे ऐसे घुमाऊंगा तो देखो ऐसे घुमाऊंगा ना इस डायरेक्शन में, यानी एंटी क्लॉकवाइज, तो angular momentum will be towards you. Angular momentum किस, आप कहां की ओर होगा, आपकी ओर होगा। अब ध्यान सुनना बात को, इसका एंगुलर मोमेंटम समय के साथ चेंज होगा, क्यों? क्योंकि इसकी एंगुलर स्पीड समय के साथ चेंज होगी। लेकिन मैं ये बोल रहा हूं कि उसकी एंगुलर स्पीड कांस्टेंट है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी क्या है, कांस्टेंट है। एक आइडल केस मान के चल रहे हैं। यहां पर क्यों कम हो जा रही है, बिकॉज फ्रिक्शन लग रहा है यहां पर, जो यहां पर इसके अंदर क्या है, गरारी है, उनमें फ्रिक्शन लग रहा है, फ्रिक्शन की वजह से इसकी स्पीड कम हो जा रही है। लेकिन मैं मान के चलूंगा उसकी स्पीड क्या है, कांस्टेंट है। देखो घुमाऊं, देखो थोड़ा सा ताकत लग रही है इस पर, घुमाया, इसको छोड़ा। Now angular momentum in this direction, देखो कहां की ओर, along axis, and now angular momentum in changing in the direction of torque, कहां की ओर, जहां की ओर प्रिसीजन कर रहा है उस डायरेक्शन हमारा एंगुलर मोमेंटम क्या हो रहा है, इस तरीके से चेंज हो रहा है, ठीक है। अब क्या हो गया, ऐसे झुक गया, झुका वाला केस नहीं है, जब ऐसे खड़ा है ना वो वाला केस है ये, जो यहाँ पर कैलकुलेशन हो रही है वो किसके लिए है, जब ये ऐसे खड़ा है, झुके वाले के लिए ये कैलकुलेशन नहीं है, ठीक है। दोबारा करें, देखो ये हुआ, देखो एंगुलर मोमेंटम कहां की ओर है, इधर की ओर, देखो अभी आपकी ओर है, यूं करके आपकी ओर है, और एंगुलर मोमेंटम चेंज कहां की ओर हो रहा है, इधर की ओर डायरेक्शन में चेंज हो रहा है। देखो लगातार उसके डायरेक्शन में क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, ठीक है। और वो चेंज किसकी वजह से हो रहा है, क्योंकि उसमें क्या लग रहा है, टॉर्क लग रहा है। और इस पूरे प्रिसीजन को हम पूरे फिनोमेना को क्या बोलते हैं हम, Precession of Gyroscope बोलते हैं। आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा, ठीक है। नाउ अब देखो अगर मैं थोड़ा बहुत यहाँ पर थोड़ा आगे कैलकुलेशन करूं, अब यहाँ पर देखो आप दिखा सकते हो कि जो ये पूरा व्हील है क्या करने लग गया, इस जेड एक्सिस के बाद इस तरीके से प्रिसीजन करने लगा। और पहले से क्या कर रहा था, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से एक्स एक्सिस के बाद क्या कर रहा था, ये रोटेट भी कर रहा था, ओके। ना कभी कभी ये पूछ लिया जाता है कि यहां पर जो प्रिसीजन का रेट है वो कितना है, रेट ऑफ प्रिसीजन, हिंट डालो क्या, रेट ऑफ प्रिसीजन। तो उसके मुझे कुछ चीजें मिटानी पड़ेंगी, तो ये मिटाऊं मैं या फिर यहीं पर हो जाएगा, यहीं पर लिखते हैं, लिखो यहां पर rate of precession, rate of precession. Rate of precession का मतलब क्या हुआ, रेट ऑफ प्रिसीजन का मतलब हुआ कि angular momentum अपनी डायरेक्शन को कितनी जल्दी चेंज कर रहे हैं, फिर किस रेट के साथ चेंज कर रहा है, उसी को हम क्या बोलेंगे, रेट ऑफ प्रिसीजन बोलेंगे, ऑब्वियसली बात है ना। अब उसे दिखाने के लिए मैं सिर्फ किसकी बात करता हूं अभी, जो एंगुलर मोमेंटम वेक्टर है सिर्फ उसको दिख रहा है। अब व्हील हील में कुछ नहीं बना रहा, व्हील नहीं बना रहा, व्हील को इग्नोर कर रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ इसके एंगुलर मोमेंटम वेक्टर को बना रहा हूं और वो अपनी डायरेक्शन को किस तरह से चेंज कर रहा है उसको बना रहा हूं, ठीक है। और एक चीज आपने ध्यान देखी दी होगी, जो एंगुलर मोमेंटम है कहां की ओर है, इधर की ओर है, और वो जेड एक्सिस के बाद ऐसे रोटेट कर रहा है यूं करके, ऐसे करके, ठीक है। मान लिया ये मेरे पास क्या है, this is our angular momentum vector, और angular momentum vector Z axis के बाद इस तरीके से प्रिसीजन कर रहा है, आपको अगर दिख रहा है साफ साफ तो, यानी कैसा मोशन कर रहा है जो वेक्टर है, एल वेक्टर कैसा मोशन कर रहा है, सर्कुलर मोशन कर रहा है, नहीं कर रहा है, ठीक है। तो उसी को बनाते हैं, उसी को विजुअलाइज करते हैं यहाँ पर। देखो तो let us say this is my Z axis, this is our X Y axis and this is our X axis, this is X Y और सॉरी ये वाई है और इसको क्या बोल दो, जेड बोल दो, ठीक है ना। And this is our origin. Let us say initially this is direction of angular momentum. ये मेरे पास किसी एक टाइम टी पर या फिर टी इक्वल टू जीरो पर ये क्या है, एंगुलर मोमेंटम इस डायरेक्शन में है, और उसके बाद क्या करेगा एंगुलर मोमेंटम इस तरीके से जेड एक्सिस के अबाउट रोटेट करेगा, यही बोलते हैं प्रिसीजन करेगा, ठीक है। दिख रहा है आपको इस तरीके से, एक बार और दिखाऊं करता हुआ, आई होप बहुत बार देख लिया ना इस तरीके। देखो angular momentum is in this direction, कहां की ओर है, आपकी ओर है। फिर मैंने क्या किया, इसको ऐसे घुमाया, जैसे मैं इसको घुमाऊंगा देखो एंगुलर मोमेंटम कैसे प्रिसीजन कर रहा है इस तरीके से, this is over Z axis, और जेड एक्सिस के बाद इस तरीके से क्या कर रहा है, प्रिसीजन कर रहा है। वही मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं यहाँ पर, ठीक। तो this is my angular momentum L, और वो क्या करेगा, इस तरीके से प्रिसीजन करेगा। और मुझे निकालना क्या है, रेट ऑफ प्रिसीजन निकालना है। कहने का मतलब क्या हुआ कि जो एंगुलर मोमेंटम एल है वो टाइम के साथ किस तरह से चेंज हो रहा है, ओके। तो मान लिया at time t equal to zero पर एल वेक्टर ऐसे था और कुछ टाइम बीता और एल वेक्टर कहां पहुंच गया, इधर पहुंच गया। देखो एल वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेम रहा, लेकिन डायरेक्शन क्या होगी, अब चेंज होगी, साफ साफ दिख रहा है, direction will be in this direction, इस डायरेक्शन में क्या होगी, अब डायरेक्शन होगी। और जो चेंज इन एंगुलर मोमेंटम होगा वो कहां की ओर होगा, in this direction. Let us say this change is equal to delta L. ये जो चेंज है एंगुलर मोमेंटम में वो कितना है, डेल्टा एल है, और पहले यहां की ओर था, अब यहां की ओर है, और इस टाइम में जो इसने चेंज इन एंगल किया, डायरेक्शन का मतलब क्या होता है, चेंज इन डायरेक्शन का मतलब उसने कितना डिग्री में, कितना डिग्री एंगल उसने क्या किया, चेंज किया। Let us say this angle is equal to d phi, okay. माना ये एंगल कितना किया, डी फाई हो गया, और मान लिया यहाँ पर जो टाइम टी है वो कितना हो गया, डी टी के बराबर हो गया। यहाँ पर टाइम टी इक्वल टू जीरो था, यहाँ पर टाइम टी इक्वल टू कितना है, डी टी है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ जाने में कितना टाइम लिया उसने, डी टी टाइम लिया। और मुझे निकालना क्या है कि जो d phi by d t कितना है, वही तो क्या होगा, रेट होगा नहीं होगा, d phi by d t will be what, ये चीज क्या होगी, ये हमें क्या करनी है, फाइंड करनी है, ठीक है। और इसको मैं क्या बोल दूंगा, रेट ऑफ प्रिसीजन बोल दूंगा, ओके।
नाउ अब थोड़ा सा अगर मैं यहाँ पर देखूं, दिस इज अवर, ये मेरे पास यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या है, आर्क है, and this delta L is very very small. So in this case this delta L vector, magnitude of delta L vector and this arc length will be same, दोनों क्या होंगे, सेम होंगे, because it is very very small. आपको बड़ा यहाँ पर दिख, दिख, दिखा रखा है ताकि आप डायग्राम में देख सकें, लेकिन अगर मैं ये बोलूं कि delta is very very small, in this case this arc length will be equal to, uh, length of this, uh, vector delta L, ठीक है। Uh, यहाँ पूछते हैं magnitude of this vector delta L. So since we know that angle equal to क्या होता है, आर्क अपॉन रेडियस होता है, तो एंगल कितना है यहाँ पर, डी फाई है, आर्क कितना है मेरे पास, डेल्टा एल है, और दूसरा मेरे पास जिसकी रेडियस है वो किसके बराबर है, इस पूरे सर्कल की रेडियस कितनी होगी, इस एल के मैग्नीट्यूड के बराबर, यानी कितना आ जाएगा ये डेल्टा एल अपॉन एल आ जाएगा। ओके, नाउ अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, तो ये मेरे पास क्या निकल गया, डी फाई निकल के आ गया। ओके, और क्या कर सकते हैं फिर यहाँ पर हम, this is d phi said is some equation number 1, कुछ कर सकते हैं, हाँ देखो यहाँ पर देखो, दिस इज अवर टॉर्क। अगर मैं टॉर्क निकालूं, मैग्नीट्यूड ऑफ टॉर्क निकालूं, this will be equal to delta L upon delta T. तो यहाँ से मेरे पास क्या निकल के आया, delta L is equal to tau into delta T निकल के आया। तो इधर कैलकुलेशन करें, टाउ इक्वल टू कितना है, ये है आर एम जी, तो यहाँ से मेरे पास delta L will be equal to R M G और इंटू कितना आ गया, ये डेल्टा टी आ गया। अब ये डेल्टा एल की वैल्यू यहाँ से उठाओ और इक्वेशन नंबर 1 में पुट कर दो, तो यहाँ से मेरे पास d phi will be equal to R M G into delta T upon कितना आ गया, ये एल आ गया, ठीक है। और एल इक्वल टू क्या होता है, आई ओमेगा होता है, L equal to I omega, ठीक। तो यहाँ से डेल्टा टी इधर ले आओ, तो यहाँ से डी फाई अपॉन डेल्टा नहीं डी, डी टी बोलेंगे, ठीक है। तो this is R M G upon कितना आ गया, ये आई ओमेगा, ओमेगा आ गया। तो this is expression for rate of precession. तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, अपना रेट ऑफ प्रिसिजन निकाल सकते हैं, किस रेट से वो क्या कर रहा है, प्रिसिजन कर रहा है। ओके, क्लियर है बात ना। अब यहां पर कुछ स्टैंडर्ड पास कर सकते हैं, जैसे वी नो दैट कि this I will be a function of mass, ठीक है। जब भी हम किसी भी डिस्क का, रिंग का हम क्या निकालते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालते हैं, तो आई जो मास होता है उसका वो हमेशा कॉमन होता है। ये हमारे एक्सपीरियंस से हम बोल रहे हैं, ठीक है। इतना हमने पढ़ लिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया, हम जानते हैं कि जब भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालें किसी भी ऑब्जेक्ट का हम, तो उसके मास का वो फंक्शन, उसके मास पर क्या करता है, वो डिपेंड करता है, और वो कॉमन भी आ जाता है सबसे, ठीक है। ऐड भी होंगे अगर डिफरेंट टर्म, तो उन सब टर्म से मास क्या आ जाएगा, बाहर कॉमन आ जाएगा। अगर मास बाहर कॉमन आएगा तो मास से मास कैंसिल हो जाएगा। It mean this rate of precession is independent from mass of this wheel. इस व्हील के मास से वो क्या होगा, इंडिपेंडेंट होगा, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट यहां पर क्या है, लाइन है कि this Rate of precession will be independent from mass of this wheel. इस व्हील के मास से वो क्या रहेगा, इंडिपेंडेंट रहेगा। क्लियर है बात? आई होप आपको ये समझ में आया होगा। एक अच्छा टॉपिक था समझने के लिए, ठीक है। एक्सपेरिमेंट में हमने बहुत बार देखा था कि इस तरीके से घूमता है, प्रिसाइज करता है, ग्रेविटी फेल हो जाती है, इस तरीके से हम क्या करते हैं, स्टूडेंट के सामने उसको रखते हैं। लेकिन आज आपको पता चला होगा कि हाँ, वास्तव में वो क्यों प्रिसीजन करता है, इस चीज को सेटिस्फाई करने के लिए, ताकि जो न्यूटन का सेकंड लॉ हो, लॉ है वो क्या रहे, वहां पर वैलिड रहे। क्लियर है इतनी बात? ओके, तो this is all about precession of gyroscope, ठीक। और अब आने वाले लेक्चर में हम क्या करेंगे, रोलिंग मोशन की ओर हम डिस्कस करेंगे या फिर उसकी ओर हम अग्रसर होंगे। हमने प्योर ट्रांसलेशन पढ़ लिया, प्योर रोटेशनल पढ़ लिया, अब हम क्या पढ़ेंगे, रोलिंग मोशन। इन दोनों को क्या करेंगे, कंबाइन करेंगे, जो हमारा क्या रहेगा, नेक्स्ट टॉपिक रहेगा। आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो लेक्चर को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तो थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।